इस आकृति का क्षेत्रफल क्या है? हम इस आकृति को पतंग के नाम से जानते हैं। आप ये भी कह सकते हैं कि ये आकृति एक चतुर्भुज यानी कि क्वाड्रिलेटरल है, जो अपने विकर्ण यानी कि डायोगनल पर सममितीय यानी कि सिमेट्रिक है। तो इस चतुर्भुज का विकर्ण है और ये सममितीय है, यानी कि यह ऊपरी हिस्सा और यह निचला हिस्सा एक दूसरे से बिल्कुल समान है। और क्षेत्रफल यानी कि एरिया पता करने के लिए यहाँ इस पतंग की चौड़ाई 14 सेंटीमीटर और ऊंचाई 8 सेंटीमीटर दी गई है। या अगर आप इससे दूसरी तरफ़ से देखें तो आप ऐसे भी कह सकते हैं कि पतंग की ऊंचाई 14 सेंटीमीटर है और चौड़ाई 8 सेंटीमीटर है। तो दिए गए आयामों या डायमेंशंस के आधार पर हम किस प्रकार क्षेत्रफल यानी कि एरिया पता कर सकते हैं? इसके लिए हम पतंग के आधे हिस्से को यहाँ बना लेते हैं। ये इस पतंग का निचला आधा हिस्सा है और अब यहाँ पर पतंग के ऊपरी हिस्से को खंडों यानी कि सेक्शंस में बांट लेते हैं। ये एक छोटा सा लाल खंड है। हम यहाँ रेखाओं को अलग-अलग रंगों से प्रदर्शित कर रहे हैं ताकि बाद में रेखाओं का पता लगा सके। इस रेखा को हरे रंग से और इस रेखा को पर्पल रंग से प्रदर्शित कर लेते हैं और इस रेखा को नीले रंग से प्रदर्शित कर लेते हैं और बाकी के हिस्से में नीला रंग भर रहा हूँ और इस रेखाखंड को ऑरेंज कलर से प्रदर्शित कर लेते हैं। अब इस लाल त्रिभुज यानी कि ट्रायंगल पर ध्यान दीजिए। मान लीजिए हम इसको घुमाकर यहाँ पर ले आते हैं तो ये कैसा दिखेगा? ऐसा करने पर हरी रेखा यहाँ पर आ जाएगी, ये बैगनी रेखा नीचे की ओर ही रहेगी और ये लाल त्रिभुज कुछ इस प्रकार दिखेगा। अब हम इस बड़े वाले नीले त्रिभुज को भी इसी तरह घुमाकर यहाँ नीचे ले आते हैं। तो ऐसा करने पर हरी रेखा अब यहाँ पर है, ये संतरी रेखा यहाँ पर है और ये नीली रेखा ठीक यहाँ पर है। और हम जानते हैं कि ये सही है क्योंकि यह अपने विकर्ण पर सममितीय यानी कि सिमेट्रिक है, यानी कि यह लंबाई यहाँ पर इस लंबाई के बराबर है, इसलिए ये सही है। तो इस तरह हमने एक आयत यानी कि रेक्टेंगल बना लिया है जो 14 सेंटीमीटर चौड़ा है और उसकी ऊंचाई 8 सेंटीमीटर की आधी यानी कि 4 सेंटीमीटर है। और हम जानते हैं कि आयत का क्षेत्रफल यानी कि एरिया ऑफ रेक्टेंगल किस प्रकार पता किया जाता है, इसलिए यह हो जाएगा 4 सेंटीमीटर गुणा 14 सेंटीमीटर। 14 गुणा 4 हुए छप्पन, इसलिए इसका क्षेत्रफल यानी कि एरिया है छप्पन वर्ग सेंटीमीटर। तो इस प्रकार पतंग का क्षेत्रफल यानी कि एरिया पता करने के लिए हमने चौड़ाई का एक बटा दो पता करके उसे ऊंचाई से गुणा किया है, या आप ऐसे भी कह सकते हैं, और इसका उत्तर है छप्पन वर्ग सेंटीमीटर।